नमस्कार दोस्तों सुवागत आपका ओटोके 2018 टुटोरियल के next lesson में इस lesson में मैं आपको बताने वाला हूं limits के बाएं कैसे limit को set किया जाता है कैसे limit के जाता है हुआ limit के हमें जुट क्यों पढ़ती है तो चली start करते हैं अब सबसे पहले मैं आपको try करूँगा थोड़ से simple से language में समझाने की कि actual में limit होता है क्या है मालो मेरे पास एक rectangle है यह मैंने कोई भी एक rectangle बनाया REC enter किया मैं कोई भी एक rectangle बनाता हूँ मेरे को नहीं पता क्या size है अगर आप size के according बनाना चाहते हैं तो आप उसको size के according भी बना सकता है वह मैं बताता हूँ अभी माल में मैं चाहता हूँ कि मैं एक limit set करूँ कि मैं इस rectangle के अंदर ही work कर पाऊँ आप बाहर के एरिया पे work ना करता हूँ क्लियर दोस्तों तो उसके लिए क्या करेंगे आप अपनी limit को set करेंगे तो limit को set करने के लिए basically क्या करेंगे limit set करने के बाइद यहां पर आपको बोलता है है specify करें lower left corner और आप यह values डाल सकते हैं यह मैं बताता हूं अभी सबसे पहले मैं इसकी condition follow करता हूँ specify करें lower left corner आपका lower left corner यह वाला है आपने यह click किया तो इसने क्या कि उसके coordinate वहां से pick की है clear दोस्तों और उसने बोला specify करें upper right corner आपका right corner आपका यहां पर है आप यहां पर क्लिक करें तो क्या होगा है कि मेरी एक limit set होगी कि आप इसी में काम कर सकते हैं बट होता है क्या है जब आप work करेंगे आप अंदर भी work कर पा रहे हैं और आप आपने इस क्योंकि बाहर भी work कर पाया है एक्चल में हुआ क्या आपने limit को set तो किया बट आपने limit को on नहीं किया तो उसके लिए आप क्या करेंगे L I M I T enter उसके बाद आप limit को on कर दें अब इससे होगा क्या कि जब आप work करेंगे आप line अगर कमांड यूज करते हैं तो आप अंदर तो work कर पाएंगे बट आप बाहर कहीं पे बीट भी नहीं कर पाएंगे आपकी limit सेट हो चुकि है कि आप इसी limit में अपना work कर पाएंगे clear दोस्तों उसके बाद मैं limit को off करता हूं पहला ही हमें T enter और limit को मैंने off किया तो आप बाहर भी यहां पर work कर पाएंगे clear यह तो था limit हम कैसे use कर सकते हों क्या limit होते है अब हम limit क जो किस-किस वे में यूज करते हैं वह मैं आपको बदाता हूं मैंने सबको delete किया मालो मिलों मेरेको काम करना है मेरेको कोई भी work करना है जब आप z enter a enter करते है जए एंटर बेसिकली क्या होता है जूम all कर लेता है पेज को यह पेज का size बहुत बढ़ा है तो इस पेज की करना है मैं चाहता हूं कि मैं कोई work करो और वह एक और साइज के पेपर पेपर होता है वह उसकी चो लैंद और विड्थ होती है लैंद होती है 297 mm और जो विड्थ होती है वह होती है 210 mm तो उसके लिए आप क्या करेंगे मालनों आपने unit set की un enter और यहां पे आप mm पे काम कर सब्सक्राइब आपने यहां से आपने mm किया और आपने एक rectangle बनाया आर इसी एंटर उसके बाएद फस्ट क्लिक किया डी एंटर 297 एंटर 210 तो आपका देखो यह बोक्स बना अब देखो अब यह जो एपोर साइज से भी छोटा पेज है यहां पर जो आपको यहां पर शो ह हो रहे है क्लिर दोस्तों आप मेरे को क्या करना पड़ेगा मेरे को स्क्रॉल करें इसको जूम आउट करना पड़ेगा ताकि यह लेयाउट मेरे पीज के बीच में आ जाए वह पता चिले मेरे पीज सधी चल कि रहा है आप इतना साइज है वह मेरे को पता है कि 297 by 210 mm है प्य कि करके देखते हैं या फिर मैंने इसको टِलिट किया दूसरे क्यों होता है कि मै जो फ़स्त कॉर्णार दो वो दोड क्लीनेट जीरो जिरो तो उसके लिए क्या करेंगे आपने एक रेक्टैंगल बनाया इक क्ली या फिर आपने कhone या फिर आपने उससे पहले limit set कर दी ल, i, m, i, t, enter आपने रखा lower left corner आपने coordinate प्रोडिनेट की 0,0 तो क्या होगा यहां पर आ जाएगा आपका lower left corner अब है upper right corner अगर आपको यह चीज़ देखनी है मैं आपको clear तरिके से समझाओंगा अभी यहां पर मालू मैंने एक rectangle बना दिया और उसके लिए first corner point रखना मैंने 0,0 पर एंटर और second corner रखना मैंने 297,210 पर तो आपके एक rectangle बना अब limit भी आपने इतनी set को रापके rectangle भी बन चुका है आप limit को on करते हैं अब देखो होगा क्या अगर आप अब यहां पर जैड एंटर एंटर करते हैं मतलब जूम all करते हैं आपने क्या जैड एंटर एंट करो एंटर तो क्या होगा वह पूरा का पूरा एरिया ही आपके limit के अंदर आ जाएगा क्लियर दोस्तों अब आपको जैड एंटर एंटर करते ही पता चल जाएगा कि हाँ इतना एरिया वह एरिया है जितने भी मैंने limit सेट की हुई है अब अगर आप यहां पर वक करेंगे तो अंदर बल पहुपाएगा बाहर नहीं कर नाएंगे क्योंकि आपने limit on की हुई है अगर आप limit off भी करेंगे तो उससे फरक सिर्फ इतना पड़ेगा कि आप इस एरिया की बाहर भी वक कर सकते हैं क्लियर दोस्तों उसके बाद अगर मैं चाहता हूँ कि जो इसके लिए आप जाएंगे grid display और आप यहां से यूज करें grid display एंटर यहां पर value आती है एंटर new value पर grid display जो यहां पर values होती है वह होती है आपकी 12348 इस तरिक्के से value होती है यह चीज़े मैं आपको बाद में बताऊँगा इसके लिए आप प्रेस करेंगे यहां पर एक code होता है to press enter तो आपको क्या होगा जितने में आपने लिमिट सेट की हुए आपको सिर्फ उतने में ही grid शो होगे बाकी के page पर आपको grid ही शो लेगी क्लिए दोस्तों यह फंड होता है आपके लिमिट सेट करने का आप वापिस जाके उसको तो आपको grid शो होने स्टार्ट हो जाएंगे एक और किसे grid हम कैसे यूज़ करते हैं माल लो आपने एक लाइन लगाई आप और वो लाइन लगाई आपने माल में मेरे को यह लाइन चीए 1000 आपने यहां पर 1000 टिप खा अगर आप देखो आगे से जाते हो तो यहां पर आप देखो करसर के पास 640-650 ऐसे जा रहा है अगर आप 1000 करते हो तो आपके स्क्रीन से बाहर जा रहे हैं प्रेयर दोस्तों इसके लिए फिर बाद में आप क्या करते हैं आप स्क्रोल करते हो आपने स्क्रीन पे इस वीव को ले कि आते हो ठीक है और अगर आपने 1000 की लाइन लगाई और आपको जो वर्क करना है वो वर्क करना है माल लिमित करें और यहां से चुज कर सकते हैं जो मेरे हैं वह 150 एटाकि यहां पर आप अगर आप लोबर लैप बॉन स्य पर रखते हैं कि आपके घंडि गर्ट्वी जाहती है कि अधर और अगर आप यहां पर तो रख। यहां पका यहां पर िम्ट्स होर्ट पड़यस सरा तो आपको वो लाइन डोट आईगी, वो आपको दिखाई भी नहीं देगी, तो basically हम क्या करते हैं, हम जब काम करते हैं, तो हमें पतो होता है कि हमें actual में कितने area की requirement है, हम उसी के according अपनी limit को set कर देते हैं, limit से सिर्फ effect इतना पड़ेगा, कि जब आपने ये लगाए तो आपक पूरी screen को दिखाएगा, बट अगर आप limit set भी नहीं करते हैं, मालों एक सरकर आपने यहाँ पर बनाया, उसके बाद Z enter, A enter करते हैं, तो जितनी भी screen पर आपका बना हुआ है, आपको उसी screen को आपको view करके दिखा देगा, अगर आपने limit set की हुई है, तो आगर आपने यहा से करते हैं, Z enter, A enter, तो वो क्या करेगा, उस पूरे view को यहाँ पर भी पूरे view को दिखा रहा है, अगर आप limit को on करते हैं, तो इसी view को यहाँ पर show करेगा, इसलिए हम limits का use करते हैं, clear दोस्तों, तो basically क्या होता है, कि कभी-कभी जब हम drawing बनाते हैं, सबसे पहले हम limit को set कर ल इसी dimension का घरना है, तो आप बार-बार इस page पे नहीं जाएंगे, आप सिर्फ इतने को zoom करना चाहेंगे, तो इसलिए हम limit को set करते हैं, आप इतने से page को limit पे set करेंगे, ताकि आप Z enter, A enter करें जब भी, तो यह वाला portion आपके सामने आजाए, उतनी distance का आपके सामने आजाए, जहां पे सिर्फ इस वरे से हम limit का use करते हैं, clear दोस्तों, hope, आपको समझ माहा होगा कि आप limit को कैसे use कर सकते हैं, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो please like कीजिए, और जो new viewers हैं तो please मेरी वीडियो को subscribe किए, आपके subscribe के भीन प्लीज मर जाएए, और मिलते हैं हमार आपके ले नेक्त वीडियो में, थाइए, और मुझे तो अपके लेग।